The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, the live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं आदित्य कुमार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बारे में जिस तरीके से सोशल मीडिया पर एक महिमा मंडन किया जाता है, उनको एक विश्व गुरु के तौर पर प्रस्तुत किया जाता है, उनको एक वैश्विक लीडर बताया जाता है, महामानव तक कहा जाता है और कहा जाता है कि मोदी जी ना होते तो ऐसा हो जाता, मोदी जी है इसीलिए मुमकिन है। लेकिन मोदी जी के रहते हुए जिस तरीके की बातें अन्य देशों के खासतौर पर अमेरिका द्वारा की जा रही है, वो अपने आप में बहुत ही हास्यास्पद है और सवाल खड़े करने वाले कि आखिरकार अमेरिका ने इस तरीके से कैसे कहा। क्या वजह है कि अमेरिका ने इस तरीके की बातें भारत के लिए कही हैं और जो कुछ कही है उससे जो है सवाल ज़रूर खड़े हो गए हैं कि आखिरकार इस तरीके का वक्तव्य तो नहीं दिया जाना चाहिए और उससे सीधे तौर पर सवाल भी खड़े होते हैं मोदी सरकार पर और ये कार्यकाल पर। दरअसल देखिए क्या कहा है, ये एबीपी न्यूज़ की खबर है कि जो बाइडेन कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट, यानी जो बाइडेन का एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट आया है और उस स्टेटमेंट के बाद यहाँ भारत में भी इस बात की चर्चा होने लगी कि आखिरकार जो बाइडेन ने ये क्यों बोला। दरअसल जो बाइडेन की तरफ से जो वक्तव्य दिया गया है उसमें सीधे तौर पर कहा गया है कि भारत जो है वो जेनोफोबिक देश है। जेनोफोबिक देश कहा गया है अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन द्वारा भारत के लिए कि भारत एक जेनोफोबिक देश है। अब जेनोफोबिक का मतलब क्या होता है, ये आपके मन में सवाल होगा। जेनोफोबिक का मतलब है दूसरे देश के लोगों के साथ सही व्यवहार न करना या फिर दूसरे देश के लोगों के साथ गलत व्यवहार करना, यानी नफरत करना। सीधे तौर पर अगर इशारों इशारों में बात कहें कि यानी दूसरे देश के लोगों के साथ नफरत भरा व्यवहार करना, यही जेनोफोबिक कहा जाता है। इसका जेनोफोबिक का मतलब यही होता है। अब इसको लेकर चर्चा शुरू हो गई कि जो बाइडेन ने भारत के लिए ऐसा कैसे कह दिया। भारत जो दूसरों को गले लगाने वाला देश है, भारत जहां समरसता सबसे बड़ा प्रतीक है, भारत जहां पर लोग मिलजुल कर रहते हैं, भारत जहां सभी लोगों को सम्मान देते हैं, भारत जहां वसुधैव कुटुंबकम की प्रक्रिया अपनाई जाती है, वो भारत जहां अतिथि को भगवान माना जाता है, उस भारत के बारे में अगर जो बाइडेन की तरफ से टिप्पणी की जा रही है कि ये जेनोफोबिक देश है, यानी दूसरे देशों के लोगों के साथ नफरत भरा व्यवहार किया जाता है, तो फिर तो ये गलत है। और अगर ये कहा जा रहा है तो इसके पीछे रीज़न का है, लेकिन इसके पीछे सवाल जो है मोदी सरकार पर भी खड़े होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब चलिए आगे खबर की तरफ बढ़ते हैं। खबर में देखिए लिखा है कि अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने चीन, रूस के साथ भारत के खिलाफ भी गलत बयानबाजी की है, जिस पर अब घिरते हुए भी नजर आ रहे हैं। दरअसल जो बाइडेन ने भारत, चीन, रूस और जापान को जेनोफोबिक देश कहा है। जेनोफोबिक उनको कहा जाता है जो बाहरी देश के लोगों से यानी बाहरी लोगों से नफरत करते हैं। यानी बाइडेन ने भारत को एक ऐसा देश कहा है जो दूसरे देशों के लोगों से नफरत करता है, सीधे शब्दों में कहें तो। बाइडेन ने कहा कि चीन, जापान और भारत में जेनोफोबिक की वजह से विकास धीमा है। उनका मानना है कि माइग्रेशन अमेरिकी अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा रहा है, लेकिन यह देश जेनोफोबिक की भावना की वजह से माइग्रेशन के नाम से डरते हैं। अब समझिए, दरअसल अमेरिका में इस साल नवंबर में राष्ट्रपति का चुनाव है। बाइडेन ने बाइडेन भी चुनाव रैलियों को संबोधित कर रहे हैं। बुधवार को बाइडेन एशियाई और दूसरे गैर अमेरिकी मुल्क के लोगों को संबोधित कर रहे थे। इस दौरान उन्होंने अप्रवासी का मुद्दा उठाया। बाइडेन ने कहा कि हमारी अर्थव्यवस्था के बढ़ने का कारण आप जैसे अनेक लोग हैं। हम अप्रवासियों का स्वागत करते हैं, लेकिन कई देश प्रवासियों को बोझ समझते हैं। आज चीन आर्थिक रूप से इतनी बुरी तरह क्यों रुका हुआ है? जापान को परेशानी क्यों हो रही है? रूस को क्यों दिक्कत है? भारत क्यों नहीं बढ़ रहा है? क्योंकि वे जेनोफोबिक हैं, वे अप्रवासियों को नहीं चाहते। लेकिन सच ये है कि अप्रवासी ही हमें मजबूत बनाते हैं। नवंबर में अमेरिका में चुनाव होने वाले हैं और चुनाव को लेकर भी कहा जा रहा है इस स्टेटमेंट के अपने अलग मायने भी निकाले जा रहे हैं। इस साल नवंबर में होने वाले चुनाव से पहले माइग्रेशन एक बड़ा मुद्दा बन गया है। रिपब्लिक पार्टी भी इसको लेकर मुद्दा उठा रही है, वहीं डेमोक्रेटिक बाइडेन भी इस पर बात कर रहे हैं। बाइडेन ने डोनाल्ड ट्रंप की अप्रवासी विरोधी बयानबाजी की भी निंदा की है। जो अप्रवासी विरोधी वो बयानबाजी करते रहते उसकी कड़ी निंदा की है। बाइडेन ने कहना है कि प्रवासी परेशानी का सबब नहीं, हमारी अर्थव्यवस्था का हिस्सा है। अब अगर प्रवासियों के बारे में कहा जा रहा है बाइडेन के द्वारा कि प्रवासी मतलब हमारी अर्थव्यवस्था का हिस्सा है, तो फिर भारत के लिए बाइडेन ने आखिरकार ऐसा क्यों कहा? क्या मोदी जी और बाइडेन जी में पट नहीं रही है या पटरी नहीं खा रही है? इससे पहले भी आपने देखा जब मोदी जी गए थे अमेरिका तो मोदी जी का स्वागत किस तरीके से हुआ था कि मोदी जी को आकर अपने देश में अभिनंदन समारोह करवाना पड़ा, क्योंकि वहां पर कोई कार्यक्रम नहीं हुआ। वहां पर भारत देश के कई महनीय पत्रकार भी वहां गए थे और वो इस बात का महिमा मंडन करने की कोशिश भी खूब कर रहे हैं कि देखिए मोदी जी का दौरा हो रहा है, ना अखबारों में खबर मिल रही थी ना कहीं और खबर मिल रही थी। आपको याद होगा शायद हल्का फुल्का किस तरीके की चीजें हुई थी। तो क्या उस चीज को दोहराया जा रहा है? क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, बड़ा महिमा मंडन करते हैं और उनके जो गैंग के लोग हैं वो लगातार वक्तव्य पर वक्तव्य दिए जाते हैं, सवाल पर सवाल खड़े करते हैं कि अगर देश में कोई या देश को कोई आगे ले जा सकता है, वैश्विक स्तर पर देश को किसी ने आगे बढ़ाया है तो मोदी जी ने बढ़ाया है, विश्व में देश का नाम रोशन किया है तो मोदी जी ने रोशन किया है, जबकि अपना देश का नाम तो पहले से ही रोशन था। अपने देश को तो सोने की चिड़िया कहा जाता था। अपना देश दुनिया का सबसे बड़ा बाजार है, अपना देश सबके दिमाग में रहता है। कोई भी विश्व में बैठा उद्योगपति अगर अपने उद्योग को शुरू करने के लिए सोचता है और उसको विस्तार करने के लिए भी सोचता है तो वो भारत की ओर जरूर देखता है। तो ऐसे में भारत का नाम तो आज से नहीं सदियों से है, वजूद है, नाम है। लेकिन यहाँ पर आप जानते हैं किस तरीके से सोशल मीडिया और व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ज्ञान को बघारने के लिए, मोदी जी का महिमा मंडन करने के लिए ये उनके दिमाग में भरा जाता है कि देखो मोदी जी हैं तो मुमकिन है, मोदी जी की वजह से देश का नाम है, मोदी जी की वजह से विदेशों में हमारी पहचान है। हम लोग कई लोग फील्ड पर रिपोर्टिंग करने के दरमियान मिलते हैं जो इस तरीके की बातें कहते हुए नजर आते हैं कि पहले ऐसा था अब ऐसा हो गया, लेकिन वास्तविकता दरअसल कुछ और है जो शायद हकीकत से परे है। और यही समझ में आता है कि इस तरीके की चीज़ें फैलाकर बताई जाती है। कहा जाता है कि मोदी जी ने जितने दौरे किए उतने किसी ने किए ही नहीं। मोदी जी के दौरों का ज़बरदस्त असर दिखाई दे रहा है। मोदी जी की वजह से बहुत सारी कंपनियां भारत में निवेश करने को तैयार हैं। हर देश से मोदी जी के संबंध बहुत कनिष्ठ हैं, घनिष्ठ हैं और उसी का फायदा उठाते हुए मोदी जी जो है जापान जाते हैं तो गीता पकड़ा देते हैं और उसके बाद बिजनेस ले आते हैं। बहुत सारी चीज़ें हैं। लेकिन क्या उन सब जो दौरे थे, उन सब यात्राओं का कोई असर पड़ रहा है? भारत की अर्थव्यवस्था में कोई सुधार हुआ, या भारत के बेरोजगार युवाओं को नौकरियां मिल गई, या भारत देश का किसान जो है वो ठीक-ठाक से आमदनी कर रहा है, वो सड़कों पर अब नहीं उतर रहा है, वो खुशहाल जीवन जी पा रहा है? क्या ये सब संभव? क्या भारत की जो अर्थव्यवस्था है वो ग्रो कर रही है? क्या हम विकासशील की श्रेणी से विकसित की ओर आगे बढ़ रहे हैं? ये तमाम तरह के सवाल हैं जो अब पूछे जाने लगे हैं, क्योंकि जिस तरीके से अन्य देशों की टिप्पणियां अब आ रही हैं तो वो सवाल पूछने पर वो मजबूर कर रही हैं कि आखिरकार इस तरीके से महिमा मंडन के बावजूद भी जो बाइडेन कैसे भारत देश पर टिप्पणी कर देते हैं, वो कैसे ये कह देते हैं कि जेनोफोबिक देश है जहां पर दूसरे देशों के लोगों के साथ नफरत जैसा व्यवहार किया जाता है, जबकि भारत देश तो सिर्फ प्रेम और सौहार्द का सबसे बड़ा प्रतीक माना जाता है, जहां हर धर्म के लोगों को सम्मान दिया जाता है, जहां पर हर दूसरे देश से आए हुए लोगों का सम्मान किया जाता है, चाहे वो पर्यटक पर्यटक स्थलों पर हो चाहे अन्य जगहों पर हो। लेकिन इस तरीके की जो बातें कही गई हैं इससे ज़रूर ठेस पहुंची है। The live TV को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबर आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The live TV, sach sabse age.